आज हम बनाएँगे कच्चे केला का सब्ज़ी। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत झटपट से बनकर तैयार हो जाता है, बिल्कुल टाइम नहीं लगता है और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो इसे आप चावल, दाल, रोटी, पराठा कुछ भी के साथ खा सकते हैं, खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। कच्चे केला का सब्ज़ी बनाने के लिए यहाँ पर हम सात केले लिए हैं। ये आधा केजी केला है तो इसको हम धो करके अच्छे से साफ कर लिए हैं। तो इसका हम पहले दोनों साइड को काट कर हटा देंगे इस तरीके से, और हम इसका छिलका उतार लेंगे। तो इस तरीके से हम इसका छिलका उतार लेंगे। बहुत आसानी से छिलका उतर जाता है। तो हम सारे केला को छील लिए हैं। तो अब इसको हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। तो केला के ज़्यादा हम पतला नहीं काटेंगे, नहीं तो सब्जी बनाते समय केला हमारा टूट जाएगा, अच्छा से बन नहीं पाएगा। तो इसीलिए हमको मीडियम ही रखना है। तो देखिए हम इस तरीके से सारा केला को काट लेंगे। तो सारा केला हमारा कट चुका है, देख सकते हैं। इसी तरीके से हमने काटा है। और यहाँ पर एक मीडियम प्याज को हमने बारीक कट लिए हैं और यहाँ पर थोड़ा सा हरा धनिया है, इसे भी काट लिए हैं। तो यहाँ पर कढ़ाई हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। तो इसी में हम चार बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। सरसों का तेल में सब्जी बहुत टेस्टी बनता है। तो तेल जैसे ही हमारा गर्म हो जाएगा तो हम केला को डालेंगे। तो तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसी में हम काटा हुआ केला को डाल देंगे और केला को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे तीन से चार मिनट तक हम अच्छे से चलाते हुए फ्राई कर लेंगे गोल्डन ब्राउन आने तक। तो तीन से चार मिनट हो चुका है, देख सकते हैं केला हमारा फ्राई हो चुका है, गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो हम इसे एक प्लेट में निकाल लिए हैं। अब इसे हम साइड में रख देंगे और इसी में हम मसाला तैयार करेंगे। तो फिर से हम इसी कढ़ाई में दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और जैसे ही तेल गरम हो जाएगा तो हम जीरा डालेंगे। तो तेल हमारा गरम हो चुका है। अब यहीं पर हम थोड़ा सा राई डाले हैं और थोड़ा सा जीरा और दो सूखी लाल मिर्च है और थोड़ा सा लहसुन है, इसे भी कूट लिए हैं। तो सबको एक साथ डाल दिए हैं और अच्छे से चलाते हुए हम भून लेंगे। तो तड़का हमारा जल चुका है। अब इसी में हम काटा हुआ प्याज डाल देते हैं और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। तो प्याज का कलर हमारा चेंज हो चुका है, देख सकते हैं गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो इसी में हम कुछ सूखी मसाले ऐड करेंगे।
आधा चम्मच
चम्मच हल्दी पाउडर है, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर है। इससे कलर बहुत अच्छा आता है और थोड़ा सा गरम मसाला। तो सबको हम एक साथ डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहीं पर टेस्ट के अनुसार नमक डाल देते हैं, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। और सबको एक साथ मिक्स कर लेंगे। और यहीं पर हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि मेरा मसाला अच्छे से पक जाए। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट के लिए इसे ढक देंगे और चलाते हुए पकाएँगे। तो दो से तीन मिनट हो चुका है और मेरा मसाला अच्छे से पक चुका है। देख सकते हैं चारों तरफ़ से तेल छोड़ दिया है। तो यहीं पर हम थोड़ा हरा धनिया के पत्ती लिए हैं, इसे भी डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जो केला फ्राई करके रखे हैं उसको भी हम डाल देंगे यहीं पर और सबको एक साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मसाला के साथ केला हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसको हम दो मिनट के लिए और पकाएँगे ताकि केला हमारा और सॉफ्ट हो जाए। तो इसको हम ढक देंगे। तो दो मिनट हो चुका है और मेरा केला का सब्ज़ी बनकर के तैयार हो चुका है। देख सकते हैं कितना सॉफ्ट और कितना टेस्टी बना है। तो इसको हम एक प्लेट प्लेट में निकाल करके दिखाते हैं। तो लीजिए मेरा गर्मा गर्म केला का सब्ज़ी बनकर के तैयार हो चुका है। आप इसे चावल, दाल, रोटी, पराठा कुछ भी के साथ खा सकते हैं। खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो अगर आप लोगों को मेरा केला का सब्ज़ी बनाने का तरीका अच्छा लगा तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा और चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।